हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को एक इंपॉर्टेंट अपडेट देने वाला हूं और एक गुड न्यूज़ भी आप सभी के लिए। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को प्लीज़ एंड तक देखना। तो जो भी कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक CUET का फॉर्म फिल नहीं करा या उनको बाद में पता चला या सपोज उनका बोर्ड का रिजल्ट आया फिर उनको पता चला कि हमें CUET का भी फॉर्म फिल करना है, तो उनके लिए गुड न्यूज़ ये है कि CUET ug जो है, यानी कि अगर आप बैचलर्स कोर्स में किसी में एडमिशन लेना चाहते हैं किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में, तो आप जो है CUET UG का फॉर्म फिर से फिल कर सकते हैं। उसका जो टाइम है वो दो दिन के लिए फिर से जो है एक्सटेंड कर दिया गया है, ठीक है। यानी कि आपको दो दिन और दे दिए गए हैं जिससे कि आप जो है CUET UG का एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। इसके रिगार्डिंग मैंने काफ़ी सारी वीडियोस बना रखी हैं, उस जो वो वाली जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक जो है मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दे रहा हूँ। अगर आप वो सारी वीडियोस देख लेंगे तो आपको इसके बारे में सब कुछ पता चल जाएगा कि क्या क्या कोर्स है, कैसे फॉर्म फिल करना है, कैसे सारी चीज़ें करनी है। उसके बाद भी अगर आपके मन में उससे रिलेटेड कोई डाउट रहता है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे पर्सनल मैसेज करके पूछ सकते हो कि हमें ये डाउट आ रहा है तो यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए, ठीक है। दूसरी चीज़ ये है कि CUET UG जो आपका एग्जाम होगा दो हज़ार बाईस में, उसकी जो एग्जाम डेट्स हैं वो रिलीज कर दी गई हैं। पर्टिकुलरली एग्जाम डेट रिलीज नहीं करी है, बल्कि एक टाइम बता दिया गया कि इस तारीख को आपका एग्जाम होगा, इस तारीख को होगा, लेकिन अभी ये नहीं बताया कि कौन सा एग्जाम जो है किस डेट को होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको ये नोटिस पढ़ के बता देता हूँ। ये जो नोटिस है कल रिलीज किया गया है एन टी ए की तरफ से, डेट आप देख सकते हैं इसमें twenty two six twenty twenty two, ठीक है, बाईस जून का नोटिस है ये। तो यहाँ पर सब्जेक्ट में लिखा है dates for correction, reopening of the application form and examination of common university entrance test C U E T U G twenty twenty two, ठीक है। The N T A was ये तो ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लिखा है कि N T A will be conducting common university entrance test in different centres allocated in five fifty four centre city cities across India and thirteen cities outside India, ठीक है। और अभी तक जो है nine lakh fifty thousand candidates ने रजिस्ट्रेशन कर लिया है छियासी यूनिवर्सिटीज़ के लिए, जिसमें से तैंतालीस सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, थर्टीन जो है वो आपकी स्टेट यूनिवर्सिटी है और ट्वेल्व जो है वो आपकी डीम्ड यूनिवर्सिटी है और एटीन जो है आपकी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लिखा है the candidates can take the test in any of the thirteen mediums being offered, ठीक है। तो ये सारी चीजें लिखी हैं, हम मेन चीज पर चलते हैं हम लोग। यहाँ पर लिखा है कि accordingly the C U E T U G will be conducted on fifteen seven twenty twenty two, sixteen seven twenty twenty two, nineteen twenty, फिर चार अगस्त, फिर पाँच अगस्त, छह अगस्त, सात अगस्त, आठ अगस्त और दस अगस्त, ठीक है। तो ये आपकी एग्जाम डेट्स रहेंगी, यानी कि पंद्रह जुलाई से जो है दस अगस्त के बीच में आपका एग्जाम होने वाला है। अब किसका स्लॉट किस दिन आता है वो जो है आपको एडमिट कार्ड में पता लगा, एडमिट कार्ड में पता लगने वाला है। जब आपके एडमिट कार्ड रिलीज हो जाएंगे तो उसमें उसमें जो आपको पता लग जाएगा कि कौन सी डेट आपकी एग्जाम की आई है और उसमें जो है आपकी शिफ्ट कौन सी रहने वाली है, ठीक है।
तो आप ये मान के चले कि कोई भी अगर ऐसा कैंडिडेट है तो उसके पास सिर्फ चौदह जुलाई तक का टाइम रह गया है तैयारी करने के लिए, क्योंकि पंद्रह जुलाई का किसको किसका एग्जाम हो जाएगा ये अभी किसी को भी नहीं पता है। हो सकता है कि आपका एग्जाम सीधे मतलब खाली दस अगस्त को हो, तो अभी आपके पास काफी टाइम है, लेकिन आप ऐसा अभी सोचकर नहीं चल सकते जब तक आपकी डेट जो है वो एग्जैक्टली आपके एडमिट कार्ड में नहीं शो हो जाती, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है कि sir since it is the only exam for entry into central university system U G courses, the registration is once again been open for one last time on the demand of the candidates, ठीक है। तो एक लास्ट टाइम जो इसको ओपन किया जा रहा है और काफी अच्छा है। देखो अगर आप अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हो, B A, B S C, B com, ठीक है, किसी में भी लेना चाहते हो तो आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को जो है जरूर फिल करो। और जो है डी यू में भी अगर एडमिशन लेना चाहते हो तो वो इसी के थ्रू होने वाला है। और जो बाकी पॉपुलर यूनिवर्सिटीज हैं जैसे आपका एम यू हो गया, बी एच यू हो गया, ठीक है, तो इन सब में इन सब यूनिवर्सिटीज में भी एडमिशन इसके थ्रू ही होने वाले हैं। मैंने कंप्लीट प्लेलिस्ट बना रखी है, आप उसकी हर एक वीडियो देख लो, आपको सारी नॉलेज मिल जाएगी। और फिर भी कुछ नहीं समझ आता है तो मुझे इंस्टाग्राम पे पर्सनल मैसेज कर देना, इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो भी मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है कि start date registration and correction, तो देखो अभी करेक्शन भी आप कर सकते हो, जिसकी कोई अगर गलती हो गई थी तो आप जो है करेक्शन भी कर सकते हो और अपना नया रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हो जिसने अभी तक नहीं करा और वो करना चाह रहा है, ठीक है। और यहाँ पर स्टार्ट डेट जो है यानी कि तेईस जून दो हजार बाईस सुबह नौ बजे से जो है आपका एप्लीकेशन फॉर्म दोबारा से फिल कर सकते हो अगर आपने नहीं करा है, या फिर अगर आपको कोई करेक्शन करना है तो वो भी आप जो है कर सकते हो। उसके बाद एंड डेट जो है वो चौबीस जून है रात में ग्यारह बज के पचास मिनट तक, यानी कि आज सुबह नौ बजे से लेकर कल रात के ग्यारह बजे ग्यारह बज के पचास मिनट तक का आपके पास पूरा टाइम है। तो जो डिसीजन लेना हो जल्दी लेना, करेक्शन जिसको करना है कर लेना। एक बार एप्लीकेशन फॉर्म जो है सभी लोग जरूर अच्छे से चेक कर लेना, क्योंकि पता नहीं होता, कई बार हम एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर देते हैं फिर हम उसको रीचेक नहीं करते हैं, तो एक बार आप सभी रीचेक कर लेना। और अभी आपके पास करेक्शन की भी फैसिलिटी ओपन हो चुकी है तो आप जो है करेक्शन भी कर सकते हो एक बार चेक करने के बाद, अगर आप आपके फॉर्म में कोई मिस्टेक पाई जाती है, ठीक है। और यहाँ पर लिखा है कि the candidates are also allowed to make correction, ये मैंने आपको बता दिया है। फिर भी आपको कोई इशू आता है तो आप इनके ये कॉन्टैक्ट ईमेल और जो कॉन्टैक्ट नंबर्स हैं उन पर आप कॉन्टैक्ट करके भी इनसे पूछ सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर ये सारी चीजें दी हैं कि करेक्शन वगैरह किस में हो पाएगा किस में नहीं हो पाएगा, तो ये भी आप चेक कर सकते हो। और इसके ऊपर कोई वीडियो चाहिए होगी तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना, वैसे जरूरत नहीं है, ठीक है। जो करेक्शन करना है यहाँ पर सारे लिखे हुए हैं, आप चेक कर सकते हो। तो आप जो है mobile number, email I D, address ये सब चेंज नहीं कर पाओगे। कैंडिडेट नेम चेंज कर सकते हो या फिर फादर नेम कर सकते हो, इनमें से एक ही चीज कर पाओगे, ठीक है। या फिर टेंथ और ट्वेल्थ जो है उसकी डिटेल्स को आप चेंज कर सकते हो, एग्जाम सेंटर सिटी जो है वो चेंज कर सकते हो, मीडियम चेंज कर सकते हो, और जो डेट ऑफ बर्थ है, जेंडर है, कैटेगरी है, P W B D category है, इसको आप चेंज कर सकते हो। और इसमें जो है अगर फीस लगेगी तो वो आपसे पहले ही बोल देगा कि आपको इतनी फीस जो है वो करेक्शन के लिए पे करनी पड़ेगी।
उसके बाद ही आपका जो चेंज है, आपका जो करेक्शन है वो सक्सेसफुल माना जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इसके रिगार्डिंग। तो भाई जिसको सीयूईटी का फॉर्म फिल करना है कर लो, बहुत अच्छा है ये, ठीक है। किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में अगर आपको एडमिशन लेना है बैचलर्स कोर्स के अंदर तो आप ले सकते हो, ठीक है। प्रोफेशनल कोर्सेज जो है उसमें एडमिशन नहीं ले सकते, जैसे कि बीटेक हो गया या फिर बीएससी नर्सिंग हो गया, ऐसे प्रोफेशनल कोर्सेज में नहीं ले सकते। लेकिन जो आपके स्टडी बैकग्राउंड से जो कोर्सेज हैं वो आप उसमें एडमिशन जाकर ले सकते हो, ठीक है। तो इसकी कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मैंने बता दिया कमेंट सेक्शन में, इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो भी कमेंट सेक्शन में, चाहो तो आप टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो, उसका भी जो लिंक है वो कमेंट सेक्शन में मैंने पिन कर रखा है, ओके। अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। Okay, so thank you and have a nice day.